हलो बच्चो मैं आनिक सिंग आपका विद्याराम वेकाट्मी में स्वागत करता हूँ हम जैसा कि अभी तक पढ़ते चले आ रहे हैं क्लास टेंथ की रसाइन्टी ग्यान के अंतरगत फ़र्स टेक्टर है आपका लेक्ष्टने और तेंट एक्वस इक्वी्शन्स थी कर अमने लास्ट व वीडियो में हमने पढ़ने नदाइक्वारी रखा का एक तंदी आपे म सिर्गे क supply कष्णन में अकक्षा एन्फटन रिया थिक्यार्ट तो जैसे कि हम देख रहे हैं कि आपक्रिया को means oxidation reaction को तो यह जो आपका यापक्रिया होती है इसकी डिफिनिशन होते हैं वो चार से पांच पार्ट में डिवाइड होती है ठीक है तो इसको हम देखे समझते हैं इसकी कैसे होती है इसका oxidation का मतलब क्या होता है ठीक है तो the reaction in which the addition of oxygen in any element or compound ऑकर्ट मलब किसी भी या किसी भी अवयाउग में क्या हो oxygen का सैयोग हो क्या है एडिशन आफ आफ आपक्सीजन का सैयोग हो किसमें हो किसी भी अवयाउग या या याविक में ठीक है तो ऐसी अपिए क्या कहलाती है oxidation reaction कहलाती है जैसे इसका example हम देखे जैसे example अगर हम देखे तो जैसे क्या है आपका H oxygen है दो मूल हमने hydrogen gas लिया और इसमें हमने क्या किया oxygen का addition करवा दिया और क्या बन गया ये H2O 2H2O बन गया ठीक है तो क्या समझ में आ रहा है कि इसमें hydrogen में क्या हुआ है oxygen का सयोग हुआ है और क्या बन गया है जल बन गया H2O बन गया तो जब क्या हो किसी तत्यव या योगिक में oxygen का सयोग होता है तो ऐसे अप्रिया क्या होती है oxygen अप्रिया कहलाती है ठीक है फिस second part देखते हैं सेगेंट पार्ट में क्या बता रहा है कि दा इंप्रीजिंग आफ एलेक्ट्रो निगेटिव कंपॉनेνट या रिट्ली तत्तिक्तों की ब्रत्धी हो रही हो N endsיר मतलब ब्रत्धी होना ठीक है? जब क्या हो वहाँ रीक्षन जिसमें क्या हो रहा हो एक्सिदिशन रियक्सिं कहलाती है तो चलिए इसका एक्जामपल जैसे देखा जाए जैसे आपके पास SNCl2 दिया हूए तो इसमें हमने एक्सामपल SNCl2 दिया हूए आप जैसे कलोरीन गैस का एडिशन करवा दे रहे है तो है क्या बन रहा है SNCl4 ठीक है? तो CL क्या होता है? क्लोरीन आपको पता ही होगा more electronegative आपका atom होता है क्लोरीन गैस electronegative atom का हमने क्या किया? सहीओ पर दिया पहले क्या था? सिर्फ दो क्लोरीन थे जब उतपाद बना 4 क्लोरीन हो गए तो यहां पे increasing of electronegative atom हुआ न यहाँ पे electron negative atom की ब्रत भी हो गई जब ऐस प्रकार की अफ्रिया होती है जिसमें क्या हो electron negative atoms की increase हो जाए या ब्रत भी हो जाए तो ऐसे अफ्रिया भी आपकी क्या होती है आकसी कड़ प्रिया होती है ठीक है अब देखें निक्स देखते है third part क्या है the decomposition of hydrogen the decomposition of hydrogen hydrogen से मतलब क्या है decomposition मतलब क्या हो कि hydrogen निकल जाए अलग हो जाए ठीक है ऐसी अफ्रिया जिसमें क्या होता है किसी भी reactant से hydrogen जब निकल जाता है तो ऐसे अफ्रिया क्या कहलाती है oxidation reaction जैसे इसका example देखें हम बहुत तीजी example है क्या sodium hydride ले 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 हो जाए तो इस पी देखें नहीं हो जाएगा और HCl हो जाएगा 2HCl क्योंकि दो hydrogen है वह तू क्लोरीन है अभी ए हो आपका आपका सोडियम हाइडराइट था सोडियम के साथ हाइडरोजन जुड़ा हुआ था जब हमने उट पार देखा तोडिके सोडियम से हाइडरोजन अलग हो गया तो इसका मतलब क्या होता है जब किसी अभिक्रिया में क्या हो अभिकारक से हाइडरोजन अलग हो जाता है तो ऐसे अप्रिया क्या कहलाती है आकसी कणप्रिया कहलाती है ठीक है अब नेक्स देखते है the decreasing of electropositive component बलब electropositive मतलब क्या होता है धन विद्यूती तत्व धन विद्यूती तत्व क्या हो कम हो रहे हो तो अगर हम देख जाए तो यह आपका third one example है सेमी है, जो आपका H होता है hydrogen होता है hydrogen भी क्या होता है? एक परकार का electedropositive atom होता है electropositive positive atom होता है ठीक है? आपने देखा होगा जो H होता है, यह क्या होता है? H plus के form में formation होता है na जब इससे एक्रिक्टा निकलता है तो H-plus के रोप में आ जाता है तो अगर इसके लिए आपक्रिया देखी जाए तो इसके लिए भी यही सेम आपक्रिया होगी यही सेम रियक्शन होगा कि इसमें देखो आप देख रहो ना पहले sodium पे साथ hydrogen था एक इलेक्रोपोजिटिव एटम था जब आपने उत्पाद देखा तो यहां से इलेक्रोपोजिटिव एटम चला गया तो यह क्या हुआ लॉस आप इलेक्रोपोजिटिव एटम होगया तो इस step के लिए भी आपका यही एक्जांपल बन जाएगा कि sodium hydride है उसकी अपक्रियामने chlorine gas से करवा दी और आपका उपकाद क्या बना है sodium भात और क्या बना है hydrochloric अमल बना है तो इस तरह से आपका यह चार step हो गया और इन चारो step का अगर हम एक मतलब समझे या complete meaning of this reaction समझे तो क्या होगा? The reaction in which the iron atom and molecule loses the electrons मनलब । आइसी आपक्रिया जिसमें क्या होता है? कोई आईन पर माड़ या आडू क्या करता है? एलेक्रान का लास हो जाता है उस आईन पर माड़ या आडू के आडू से एलेक्रान का जब लास हो जाता है तो ऐसी अपिगिया क्या कहलाती है Oxidation reaction कहलाती It means क्या होगा Complete Millennium of reaction क्या होगा Lose off electron या Lost off electron ठीक है Lost off electron ऐसे करते हैं Lost off electron Lost off electron ठीक है Oxidation reaction का मतलब क्या होगा Lost off electron अब जिसके लिए example देखे तो मान लिज़े जिसके क्या sodium है sodium ने क्या किया एक electron इसे क्या किया निकाल दिया अपने से जब निकाल दिया जब electron किसी तत्व से electron निकलते हैं तो जितने electron निकलते हैं उतने ही उस तत्व प्या होते हैं धना वेसिट charge लग जाता है ठीक है इसी को अगर हम convert करें तो इस प्रकार से भी नित सकते हैं इसी को यानि पिलस यह को माइनमा उदर जाएगा प्लस हो जाएगा लिए एक marathon क्या बन रहा है sodium ने क्या किया आप नेए लिक्तान निकाल दिया या sodium से एक लिक्तानलास हुआ और sodium positive charge के साथ उपस्ठित हुआ उत्पाद के रूप में आ गए ठीक है तो इस प्रकार से आपने oxidation reaction समझा ठीक है oxidation reaction क्या होती है फिर से एक बार revision कर लिए ऐसी अप्रिया जिसमें oxygen का सयोग होता है ठीक है जिसे हमने एक्जामपल देखा एक्सटू प्रसोटू एक्स्टू बन गया फिर दूसरा इस्टेफ हमने देखा कि ऐसी इसमें क्या होता है इलेक्ट्र निगेटिव इंक्रीज होता है इसमें प्रद्धी होती है इसमें देखा था आपने SNCL2 कि हमने क्लोरीन गैस से करवाई SNCL4 हो गया पहले दो क्लोरीन थे अप चार क्लोरीन हो गया तो क्लोरीन क्या है एक रेड़ीजी तत्तू होता है और देखो इस पाद में रेड़ीजी तत्त्तू की प्रद्धी हो गई तो इस करण यह भी आपका सीगार होगा पिर तीसरा स्टेप देख रहा है ति इसमें क्या वった DCM मतलब वी ओजन हो जब किसी यॉगलिक से वी हो जाता है तो ऐसी क्या कर लाती है तो जैसे हम देखाब साइप डी आ हमने सोडियम hydride लिया और chlorine gas लिया तो इसमें क्या हुआ, chlorine ने क्या किया, इस hydrogen को इस सोडियम से विजित कर दिया, तो देखिए पहले हाँ hydrogen था फिर आप देखिए hydrogen चला गया, किसके साथ चला गया chlorine के साथ, तो 2-n-e 2- ether Don our, Beforeestion, puisque सब्सक्राइब hips इस्टेप ले नो पढ़ा जाए तो देखू वही बात है कि सोडियम के पास पहने क्या था इलेक्ट्रो पॉजिटिव एटम था, हाइडोजन था जब रियेक्शन हो गई तो इलेक्ट्रो पॉजिटिव एटम क्या हुआ, चला गया मलब सोडियम के पास एक्ट्रो पॉजिटिव एटम की धन बितिती सत्व की कमी हो गई जब क्या हो किसी तत्व में अग्ट्रिया के दोरान सत्य आयोगी क्या परमाड में अग्ट्रिया के दोरान धन बितिती सत्व की कमी हो जाती है तो ऐसे अग्ट्रिया भी क्या कहलाती है आक्सिकन अप्रिया गहलाती है ठीक है फिर हम मेन अगर देखा जाए तो कंप्रीम बीटिंग आफ अगर हम किस अप्रिया का सार समझे या पूरा मतलब समझे तो क्या होता है दा रियक्षन इन विच दा आयन एटम आर मालिकूल लूज़ेश दा मतलब क्या हो जब किसी आयन परमाण या आर से क्या हो इलेक्षन का लास हो जाए मतलब क्या इलेक्षन की हान ही हो जाए तो ऐसी अप्रिया क्या कहलाती है आक्सिडेशन अप्रिया कहलाती है आक्सिकरण अप्रिया कहलाती है ठीक है इसके लिए example हम जेसे देखें तो example क्या होगा sodium ने क्या किया अपना एक लिक्रान लूज कर दिया और क्या बनाया जब कोई तर्तो एक लिक्रान लूज करता है या किसी तर्तो से लिक्रान निकलते है तो क्या होता उसको अपर धनावेस आ जाता है पॉश्टिव चान जाता है तो इसमेंगे जूटियूम यह को डिश्टिव यह से लिफ्टार पर प्र propheANTS यहाँTFरった क्लिया पॉश्टिव और यह उसके लिफ्टार निकाल पर फिर उसको क्लिए इस प्रोना हुप कि oxidation reaction के लिए lose of electron के लिए आपका ये example हो जाएगा ठीक है ति आपके क्या है oxidation reaction की बारे में हमने पढ़ा ठीक है आप इसका screenshot लिजे फिर हम आपको पढ़ाते हैं अप चैन अप लिए अच्छा साधे साधे इसमें ये भी देख लिजेगा कि आपसी करण को उपचयन भी बोलते हैं ठीक है उपचयन भी कहते हैं उपचयन भी कहते हैं ठीक है एक special note है इसको ध्यान दीजेगा कभी कभी होता क्या है आपसी करण अप प्रिया न भोलते है उपचयन भी बोल देता है तो आप उसमें से कन्फ्यूज मत होईएगा आपसी करण को उपचयन भी कहा जाता है ठीक है चलिए इसको आप स्क्रीन सॉट लेजिए फिर हम आपचयन अप्रिया के बारे में आपको बताते हैं चलिए अप देखते हैं अप्चयन अप्रिया रेडक्शन रियक्शन ठीक है यह अप्चयन अप्रिया आक्सी करण अप्रिया के जस्ट अपोजिट होता है विलोम होता है अगर आक्सी करण अप्रिया जो हमने पढ़ा है उसका पूरी जितनी भी डिफिनिशन हमने पढ़ी उसको अगर हम अपोजिट करके लिख दें विलोम करके लिख दें तो डिफिनिशन किसकी बन जाएगी अप्चयन अप्रिया के लिए बन जाएगी ठीक है तो देखें जै of oxygen था यहां oxygen क्या हो रहा है निकल रहा है बाहर हट रहा है यहां क्या होगा the reaction in which the separation of oxygen from any from ठीक है यहां from कर लेते हैं from from any element or compounds ठीक है occurs ठीक है तो इस तरह से अगर इसके example समझा जाए तो अगर हम क्या करें H2O ले ले रहे हैं ठीक है 2H2O ले ले लिए है यह में देखर क्या हो रहा हैب है Know substance अलग हो जा रहा है सादी साथ oxygen अलग है पहले क्या था हां oxygen उसके साथ reculum सादी ना हो लाग हो जो गया है बाहरों कि से क्या हो किसीStudent compound या या यहां कि foreign आग सीजन अलग हो जाता है तो ऐसी अप्रिया क्या कहलाती है अप्टैन अप्रिया कहलाती है ठीक है चलिए निक्स देखते हैं हम इसका क्या है जब वहां प्रिया जिसमें क्या हो रिड़ विद्धिती तत्यू का लॉस हो या मलब कमी आ जाए रिड़ विद्धिती तत्यू तो क्या होता है, हैसे हमार पास क्या हो, SNCL4 हो, इसके हमने क्या किया, आप क्रिया करवाई, SNCL2 बन गया, और क्लोरीन गैस आपकी अलग हो गई, ठीक है, तो देखो, अब इस सब क्रिया में देखो, पहले क्या था यहां पे, एसन के साथ, चार क्लोरीन, चार इलेक्ट्रो निगेटिव एटम जुड़े हुए थे, जब क्या कहते हैं, उत्पाद बना, तो SN के साथ, दो इलेक्ट्रो निगेटिव एटम बचे, जिसका हमने पहले चार था, अब दो हो गया, तो चार से दो में क्या हुआ, कमी हो गई ना किसकी कमी हो गई, दो इलेक्ट्रो निगेटिव एटम्स की, तो इस वज़े से ये भी अवग्रिया क्या कहलाएगी, अब चार अप्रिया कहलाएगी, ठीक है, अब नेक्स अप्रिया देखते हैं, दा एडिशन आफ हाइड्रोजन, बना ऐसी अवग्रिया, जिसमें हाइड है, सोडियम के साथ हमने क्या ले लिए हाइड्रोजन गैस ले लिए, और क्या बना है, टू एन एएच, सोडियम हाइड्राइड बना है, ठीक है, तो यहाँ देखो, पहले क्या था, सोडियम अकेले था, इसके साथ कोई भी अधर एलमेंट नहीं जुड़ा था, जब का है, तो आइसे अधरिय भी क्या कहलाती है, अचन अभग्रिया कहलाती है, ठीक है, चलिए, अब निक्स देखते हैं, निक्स क्या है, ण् cynक्रीजिंग, आफ इलेक्ट्रोब पोजिटिव कंपाउण्ड, ठीक है, तो जैसे इसमें देखा जाये, ते बिक्षक या है, यह उ किछ सिथैंगेञा क्षियुक्तिख है हाइड होता है एक दर का कि anche आप होता है हाइड है नोा सी быकों कर पदो यह क्या होगा हाइडाजान कि स い भी क्या होगा हाइडाज कि अप्चायन अप्टिया होगी या जब क्या हो कोई अप्टिया ऐसी अप्टिया हो जिसमें क्या हो हाइडोजन की इंक्रीजमेंट हो हाइडोजन या इलेक्ट्रो पॉजिटिव एटम की ब्रद ही हो रही हो तो ऐसी अप्टिया भी क्या कहलाएगी आप चेन अप्रिया कहलाएगी ठीक है जैसे इसमें क्या था आपका सोडियम था सोडियम के पहले आपके देखा जाए तो इसके साथ कोई भी हाइडोजन नहीं था ना जीरो हाइडोजन थे बट जब उतबाद बना तो क्या हो गया दो hydrogen बढ़ गया तो hydrogen क्या है, hydrogen आपका क्या है इसके पास पहले इसके पास पहले इसके पास कोई नहीं था बट यहां क्या हो गया, hydrogen बढ़ गया इसका भी example क्या बन जाएगा यह example आ जाएगा ठीक है, अब चलिए इसका देखा जाए complete meaning of reaction अगर इन चारों step को समझा जाए इन चारों step में अगर समझा जाए तो क्या होता है, the reaction in which the iron, atom are molecule gains the electron मलब ऐसी अलक्रिया जिसमें क्या होते है, iron, पर्माड या आडू क्या करते है electron को ग्रहाण करते है इसमें क्या करते है electron को ग्रहाण करते है समझपा रहे है अप्रिया वहाँ अप्रिया होती है जिसमें क्या होता है, iron पर्माड या अडू क्या होता है electron को grant किया जाता है electron को accept किया जाता है तो ऐसी अप्रिया क्या कहलाती है reduction reaction कहलाती है ठीक है, ऐसी अप्रिया क्या क्या कहलाती है reduction reaction कहलती है reduction ठीक है reduction में क्या हो रहा है gain auf mathematics अगर इसका मतलब समझा जाए to reduction में क्या होता है gain आफिलिक्टान और oxidation में क्या आवसि ने समझा था lose our mathematics ठीक है तो दोनों एक दूस्रे से opposite है oxidation होगा to lose our mathematics reduction होगा to gain our mathematics ठीक है चलिए भी इसके लिए एक्जामपल अगर समझा जाए, तो जिसे क्या होता है, क्लोरीन होता है, क्लोरीन क्या करता है, एक इलेक्टरान एक्सेप्ट करता है, ग्राण करता है, और सील माइनस बना देता है, ठीक है, क्लोरीन एक इलेक्टरान ग्राण करता है, और सील माइनस बना देता है अच्छा माइनस क्यों बना रहा है क्योंकि इसने एक रिक्टान को ग्राण किया, एक्सेप्ट किया है जिसे आप जानते हैं बैंक में जिससे जाते हो बैंक से आप पैसा लेते हो तो आप क्या कहलाते हो, रिडी कहलाते हो जिससे आप लेक्टान इसको दे दिया इस कारण क्या हुआ ख्लोरीन रीडिक है ठीक है तो इस वज़े से ख्लोरीन कुपर रीडा वेस आ जाता है ठीक तो रीडा वेस का मतलब क्या हो गया किसी भी तर्त में अच्छे यहां से एक डिफिनीशन और निकल के आ रही है कि इंक्रीजिंग य इंक्रीमेंट आफ निगेटिव चार्ज का इंक्रीमेंट आफ निगेटिव चार्ज निगेटिव चार्ज ठीक है ऐसी अप्रियर जिसमें क्या हो रहा हो इंक्रीमेंट हो रहा है निगेटिव चार्ज में ब्रध्धी हो रही हो इंक्रीजिंग आप इंक्रीजिंग कर देत तो इस आपक्रिया से हमने यह भी एक नए तरीकी डिफिंशन जिसे निकल गया है यह जिसमें का हो निगेटिव चार्ज में ब्रद्धी हो रही हो देखो पहले यहां क्या था क्लोरीन गुपर जीरो चार्ज था कोई आवेस नहीं था फिर उदर क्या हुआ निगेटिव बढ गया तो क्या हो इंप्रीजिंग आफ लिएटिव चार्ज ठीक है तो इस प्रकार से हमने रिड़क्शन रिएक्शन के हमने डिफिंशन पढ़ी है ठीक है चली आप इसका स्कीन सॉट ले लीजिए और जो भी अगली वीडियो होगी जो भी अगला टॉपिक होगा आपको न हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और और जरूर करते रहें जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके शेयर भी करते रहें आप लोग जो भी आपके डाउट्स हो आप कमेंट बॉक्स पर कमेंट करिए और जितना जल्दी से जल्दी होगा आपके questions या doubts का हम clear करेंगे समय से, एक है, थैंक यू